चलो, आज मैं आपनों साथ कुछ ऐसी टिप्स लियर कर रही हूँ, जो की काफि ज़्यादा यूद्फुल है, बहुत सारी फ्रेंड्स को हमारी पता होगी, बट बहुत सारी फ्रेंड्स को नहीं भी पता होगी त 생 चले वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, तो फ्लीज वीडि तो वेल्कम आई दोस्तों आप सभी का हमारे इस न्यूव वीडियो में अपसे उम्मीद करती हूं आप सब इकदम बढ़िया होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे एंड वीडियो को मेरे देख रहे होंगे तो चलिए आज मैं आप लोगो साथ सेड़ कर रही हूं कि जो हमार के चैजन में बहुत शारी सिस्टीजा होती हैं जो कि डेली यूज नहीं होती है तो बस वही सब मैं आप उसाथ सेर करूंगी किस तरह से हम उसको रख सकते हैं तो चली वीडियो को इसके मचाले होते हैं उसको रखे कि बाद कुछ तरीके से देखिए इसमें गाठे जैसे पड़ने लगती है तिसका लिए बहुत ही बेश्ट है आप अगर इसको ना बहुत लोग क्या करते हैं इसको जो है हलके से तवा पे भून लेते हैं उसके बाद करते तो इससे क्या होती है इसके जो महक होती है उड़ ज दाल देना है इसमें और डालने के बाद क्या करना है इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और इसकी जितनी भी गांठे हुई है सारे गांठे को फोल लेने हैं तो यहां पर इस तरह से मिक्स कर देंगे ना उसके बाद आप जब भी मसाले चाहे जितने दिनों तक रखेंगे आपकी मसाले में झाले वगरे नहीं पढ़ेंगे, केरें नहीं पढ़ेंगे और साथ ही साथ इसमें गाठे भी नहीं पढ़ेंगे तो बहुत ही आसान सर्ट taped है, आप जरूर ट्राइ किजीएगा इससे आपकी जो मसाले हैं उसकी जो खुशवू है वो तो बकरार रहेगी रहेगी साथ ही साथ ही काफी दिनों तक लंबे समय तक चलेगी तो बहुत ही असान सट्रिक है आप लोग देख सकते हैं दोस्तों नमक डालते ही इसकी सारे जो गांठे हैं वो अपने आप ही तोट त सारी तूट जाएं और आपकी जो मसाले हैं और लंबे समय तक चलेगी तो यहां पर मैं एक कटोरी पानी ली हूं और इसको मैं अपने फ्रीजर में रख दी हूं तो यह बड़े काम की चीज है जैसे कि हमारे फ्रीजर में फिजूल का जो बर्फ जमते रहते हैं तो उससे क पहले हमें क्या करना है इसको यहां से प्रेश करके उसके सारे जितने भी जमे हुए है आइस उसको खतम कर देने हैं जैसे कि यहां पर जमा हुआ है तो यहां पर मैं यह कटोरी पानी रख रही हूं जिससे हमारे फ्रीजर पे ज्यादा प्रिशन ना पड़े क्योंकि एक लोड भी नहीं पड़ेगा ते बहुतaining यहें और ट्राइ किया गया है मैं इसको ट्राइग करी हुँसके बाद ही आप लोगों के साहथ सेयर कर रही हूं तो आप लोग भी एक बार मैं तो मैं तो मैं टो ये बड़े disciple कर रहे हो क्योंकि मुझे से निकालना काफी कचिप और आश he लगा सकती है कॉ बहुत ही जो ट्रिक है बहुत ही भी बेश्ठ है शाथ sore यह वाला भी ट्रिक कर लीजिएगा तो आपका इस्पून जो है बाहर रहके गंदर नहीं होगा ताइब इस तरीके से अपने इस्पून को इसमें अंदर से डाल देंगे उसके बाद इसको आप अच्छे से बंद कर देंगे तो यह देखिए आपका जो इस्पून है इसमें जना गया है आपको बाहर में जीन जोट्रें नहीं पड़ेगा तो आप इस तरह से ईजली निकालेंगे उसके बाद इसमें से नमक से यह फaban कर लेंगे उसके बाद अपना फिर से से बंद करके बंद कर देंगी तो मेरा अगला टिप्स है दोस्तों यहां पर यह दिखी मैं चावल जो है एक अलग से डिब्बे में फिल करके रखती हूं और मैंने इसका जो है वीडियो डाला हुआ था ते बड़ी कान की चीज है मैं तो मेरे लिए काफी ज़्यादा इजी हो गया है मेरा कोई भी जो बट कुछ भी प्रावर्म नहीं होती है फिल्हाल एक टिप्स मैंने आप लोग साथ सेर कर चुकी हूं आज को जो टिप्स है बरसात के सीजन है इस टाइम बरसात हो या नहों लेकिन वह अपना असर जो है छोड़ी देता है इसमें क्या होते ना छोटे-छोटे से कीड़े पने लगते हैं क्योंकि मौसम जो होता है तोड़ा सा सर्द हो जाता है तो इसके लिए बहुत ही असान सा ट्रिक है कि कि आप जो है ना 5-6 लॉंग के दाने होते ना इस तरह से जिसमें फूल हो यह वाला जरूर होना चाहिए आपके लॉंग में तो आप इसको ना इस तरह से स्क्राइब और निकल जाएंगे तो आप इस तरह से अपने चावल और याण डाल नागर करके चाल कर्याएं, क्यों चाल को बरबाद कर रहा हूं क्यों अपने क्षांफ के न सबढ़ हो कि आप उतरी से मार्केट्स से लाते हैं मर्केट्स लाते तो आपको चावल को एक बार इस तरह से करके जरूर ट्राइकल लेना चाहिए क्योंकि बहुत सारे जो है मार्केट में नकली चीजे डाल कर रहे हैं जैसे इसमें प्लास्टिक वगेरा का चावल बना करके मेक्स करके वेज रहे हैं तो जो चावल हम खाते हैं कापी जदर नु कि देला हुद चावल जल जा रहे हैं और गूल सबस्केट होगता है राक बना चाहिए कि अच्छ चावल ग día ठीक को तो यहां पी इस तरह से आपको ट्राइक कर लेना है तो मैंने यहां पे डाला हुआ है डालने के बाद अभी मैं आप लोगों को जलने के बाद दिखा रहे हूं हमारा जो चावल है एकदम से राख बन जाएगा यानि कि यह हमारा जो है चावल सही है इसको हम यूज कर सकते है तो आप इस तरह से जो है बनर पे भी डाल कर यूज कर सकते हैं तो आप इस तरह से तवा पर भी डाल करके यूज कर सकते हैं तवा पे इस तरह से करेंगे और अगर आपका चावल जो है तवा पे चिपक रहा है तो आप समझ लिजिए आपके चावल में प्लास्टिक का मिस ब्लास्टिक का खा रहे हैंया रियल का खा रहे हैं तो यहां पर इस तरीके से मैंने अपने चावल को चला करकि दिखाय हुआ है तो आप झब भी बाहर से मार्केट से चावल लें आएं तो एक एक बार इस तरह से जरूर ट्राय कर ले तो यहां पे दीए सकते हैं सारी के सारे चावल जो है राक हो चुके है तो यह चावल अच्छे हैं है तो ने अगला टिस यहां पेल मैं लार्षम ली हूं यहां पर मैं लैसुन निकाल ले नहीं तो बहुत सारी फ्रेंड्स को हमारे जो है लैसुन छिलने में काफी ज्यादा दिकत हो जाते हैं जैसे कि मेरा मैंने यहां पर नेल एकदम से खतम कर रखा हुआ है क्योंकि किच्छन में जब अगर आप खाना बना रहे हैं आपके पास च्छोटे च्छोटे बच्चे हैं तो आप जो है नेल को लंबा करके नहीं बना सकते हैं क्योंकि उसमें कितना भी आप साफ कर लो लेकिन उसमें बैक्टेरिया आई ही जाते हैं तो च्छोटे च्छोटे बच्चे रहते हैं तो खाने के साथ उनके अंदर चला जाता है तो तो आप गर्म तवे पर इस तरह से रख दूँगी और रखने के बाद इसको मैं कुछ सेकन के लिए ढग दूँगी तो इससे हमारे जो लहसुन की कलिया है सारे के सारे एकदम से साप्ट हो जाएंगे और आप आसानी से इसको छील पाएंगी तो आप इससे ढहीर सारा लहसु कि इससे सट हो जाते हैं तो इससे हमें पकाना नहीं है क्योंकि कही जगा अमें पका करके नहीं हमें सिर्फ कच्चा ही चाहिए होता है तो यहां पे मैंने कर दिया हुआ है चलिए मैं आप लोगों को छील के दिखा रहे हूं कितने ही प्रबुदो को अच्छा लगा होगा कमेंट करके बताना and एभी बताना कि आप कहां से देख रहे हैं मेरी वीडियो कौन कौन फ्रेंट देख रहे हैं क्योंकि मुझे ताकि मैं भी मोटिवेट होती रहूं अब